हेई फ्रेंज वेलकम टो एक्जाम आसाने मेरा नामे सौरव और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे करनाप मैप से रिलेटेट एक और एक्जामपल तो चलिए दोस्तो इस एक्जामपल को हम सौल्फ करते हैं तो हमें पहले बनाना परेगा बॉक्स चीच तो हमारा वैरीवल है A B C D हम इधर पर A B C D लिख लेते हैं और इधर पर हम लिखते हैं ए कम्प्लिमेंट, बी कम्प्लिमेंट, ए कम्प्लिमेंट, बी और इधर पर ए, बी कम्प्लिमेंट, फिर लिखते हैं, ए, बी और इधर पर क्या लिखेंगे, C compliment D compliment C compliment D फिर C D compliment और फिर लिखेंगे C D फिर हम इदर पर numbering भी कर देते हैं जैसे 0 1 2 3 4 5 6 7 8 इदर पर नहीं करना था 8 9 10 11 12 13 14 15 ठीक है मैंने पिछले वीडियो में सब कुछ clear किया था आपको पता है तो अब 0 1 यह सब 0 जहां पर भी हमें यह जिस जिस नंबर पर हमें 1 निकला है यह नंबर हमें दिया गया है तो 0 पर 1 लिखना है 1 पर लिखना है 2 पर लिखना है 5 पर 7 पर 9 पर लिखना है 10 पर लिखना है 11 पर 12 पर लिखना है और 15 पर लिखना है अब हमें करना है grouping ठीक है तो maximum 1 लेना है और नंबर ओफ़न क्या क्या हो सकते है कितने नंबर ओफ़न ले सकते है 1 2 4 8 16 एक इस तरह से हम numbering करेंगे तो देखिए grouping कैसे करते है देखिए highest highest number of one लेना है तो अगर हम देखे तो यहां से हम दो एक को ले सकते हैं एक group बना सकते हैं यहां से देखिए देखिए यहां पर एक एक और हो जाता तो कुछ होता यहां पर एक हो जाता तो हम इसको पूरा एक कर सकते हैं लेकिन यहां पर एक निसी हैं तो कोई बाद नहीं हम एक काम करते हैं इसको भी एक बना लेते हैं और यहां पे देखिए इस one को हम इस वाले के साथ भी group कर सकते है इस one को इस वाले के साथ भी group कर सकते है लेकिन पूरा एक group तो नहीं कर सकते है तो क्योंकि group में तीन one हो जाएगा तो इस वाले one को for example मैं इस one के साथ कर देता हूं group अब देखी हैं यहां पर दो वन है अब यहां पर भी एक वन है तो इस वन को आप इस वाले वन के साथ ऐसे भी ले सकते हो मैं यहां पर इसको ठीक इस को इस तरह से ले लेता है और यहाँ पर जो 1 बचा इसको मैं इसके साथ ग्रूप कर देता हूं यह एक ग्रूप है और यहाँ पर जो 1 बचा हम मैं इसके लिए कुछ नहीं कर सकता इसको अकेला ही रहना परेगा अब कितने ग्रूप है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे ग्रूप है, ठीक है, तो हमारा जो एंसर आएगा, वो छे, शिक्स टर्म होगा, एंसर में हमारे, तो A is equal to, हम एक एक करके करते हैं, पहले हम इस ग्रूप को कवर करते हैं, देखें, इस ग्रूप को कवर करते हैं, तो यहाँ पर एंसर क आएगा, यहीर ग्रूप के अगर, रोव व्हाइज लिख देखें, तो A कॉम्प्लीमेंट, B कंप्लीमेंट है, कोई changes तो नहीं है, चेंज होने के लिवी कंपर करना पार आदेगा, कोई नंबर ही नहीं है, तो हम इस नंबर को, as it is, लिखते हैं, A खांपृमेंट, B कंप् तो वैरिभल चेंज नहीं हो रहा है, जो हम उसको लिखेंगे, सी इस नहीं हो रहा है, हमने सी कंपल्मेंट को लिख द prone टीकंपलीमेंटalten हैं, तो हमना एक गुरुक किल्म कंपलीट plat, अब इस ग्रुप को देखते हैं, देखें इसका भी row wise तो इसका भी row wise a compliment b as it is लिख देंगे अब अगर column wise हम देखें देखें सी compliment d c d मतलब c compliment c change हो रहा है d change नहीं हो रहा है तो हम इदर पर लिखेंगे d ठीक है तो यह group भी हमारा complete next हम देखते हैं यह वाला group तो यहाँ पर A, B compliment as it is बैठ जाएगा और उपर की और हम देखे तो C तो change हो रहा है C नहीं में बैठेगा D बैठेगा तो हमारा 3 group हो गया 1, 2, 3 अब ये वाला group देखते हैं ठीक है तो यहाँ पर आप साइट पर देखेंगे इस साइट पर देखेंगे ये दो तो देखे A change A change नहीं हो रहा है लेकिन B है B compliment हो गया तो B को हम नहीं लिखेंगे सिर्फ A को लिखेंगे हम अब इस group के अगर उपर की तरफ देखे तो यहाँ पे सिर्फ CD है इस group यहाँ पे CD को किसी के साथ compare करने की हमें जरूरत नहीं है देख तो CD है as it is CD तो कोई changes नहीं as it is हम देखेंगे तो हमारा चार group हो चुका एक, दो, तीन, चार अभी पांच, अच्छे बाकी तो फिलाल पहले 6 कर लेते हैं मतलब यह वाला group यह वाला group करने के लिए हम क्या देखेंगे यह वाला part के साथ इस वाले part को compare करेंगे तो अगर row wise देखे A compliment, B compliment A, B मतलब देखे यहाँ पर A change हो रहा है लेकिन B change नहीं हो रहा है B compliment, B compliment तो हम इधर पर as it is B compliment लेकि देखेंगे और row wise अगर column wise अगर हम इधर इस तरफ देखें हमने तो हम उपर की तरफ देखेंगे C, D देखे, C, D मतलब यहाँ पर तो कोई changes नहीं है तो as it is हम C, B compliment as it is जो है हम लेकि देखेंगे ठीके, बड़ा एक, दू, तीन, चार, पाँच अभी साथ नमबर वाला group करना बाकि है तो देखे, इधर पर A, B इधर इस group के इस साइट पर देखे तो A, B और उपर साइट पर देखे तो C, bar, D, bar C compliment, D compliment तो हम as it is इसको लिख देगे A, B, C compliment, D compliment कुछ भी changes नहीं है कुछ भी नहीं करना ठीक है अब यह जो expression आया है यह बिल्कुल simplified है ओके यहाँ पर main target होता है grouping grouping के time हमारा aim यह रहना चाहिए कि हमें maximum one cover करना है minimum group बनाना है क्या है minimum group बनाना है और maximum one cover करना है लेकिन यह rules के साथ इसा नहीं हमने maximum one के one बनाने के चक्कर में तीन एक या दस एक को एक साथ उसा दिया इसा नहीं ठीक है जो rules है वो है यह बहुत tricky question है और मतलब बहुत अच्छा लगता है solve करने करने पे तो आप TVS there के जितने भी question है आप थोड़ा एक गंड़ा टाइम दो पाच माक्स का सवाल है आराम से मिल जाएगा मतलब यह easy चीजों में आप time मतलब आपको मिलना ही जाएए अगर यहाँ पे पाच माक्स कराब हो गया तो बाकी जो memory management का part है वहाँ पे तो आपका मतलब हो जाएगा तो यह easy easy part में आप number निकालो अगर कोई problem है अगर आप चाहते हो भई यह game app मुझे solve करना problem हो रहा है तो मुझे आप भेज यह अगर मुझे लगता है वो problem मैं video बना के solve करने पे सब का help होगा तो मैं video बना के भी solve करूँँगा आपको मैं करके दूँगा आपको game app में कोई भी problem हो तो मुझे आप बेज सकते हो easy ठीक है तो चलिए दोस्तो इस video में इतना ही और इसका logic circuit बना लेना ठीक है तो चलिए दोस्तो वीडियो को share करना अपने दोस्तों के साथ और इस video में इतना ही मैं मिलता हूँ आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक के टाटा और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना ठीक है तो चलिए बाई बाई